सिच्छा अधिकार कानून 2009 के तहट प्रत्यव विद्याले में बालाक और बालिकाओं के लिए साप और सच्छे सोचलाय बनवाए गए हैं। परंतु वहीं काउसांबी जनपत के खड़ाबलाक के रोजे सहब खा इसमाइलपूर के प्राथमी विद्याला में पिछले एक साल से सफाई ना होने के काराण। जेबा साहित 88 बच्चों को सोचलाय के लिए भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मैं माहस और यह है मेरे समधाई का स्कूल। आप लोग क्या चाहते हों। आपके यहां संचलाय है। कैसा संचलाय है। गंदा है। जुलाई से। तो आप संचलाय कहां जाती हैं फिर बाहर खुले में। क्या दिक्कत होती बाहर खुले में जाने से ? पढ़ाई के रुकसान होता है। बाहर खुले में जाना अचा नहीं लगता है वहां पे। आप क्या चाहते हों। हम चाहते हैं कि हमारा इसकोल अच्छा रहे, सवचाले में सफाई रहे, हम लोग जास एच्छेज़े सर आपके हाँ क्या समस्य है? हमारी हाँ समस्या लभग से ठीक हैं लेकिन एक सवचाले की समस्या जो बेहत चिंता जनक है क्योंकि साफ सुथरा नहीं रह पाता है आपके हाँ बच्चे कितने हैं? बच्चे हमारे आप 88 हैं और आपका स्टाफ? स्टाफ हमारे 6 हैं ग्रामिर छेध रहुने कार Scriss하지 वाल आकर गंदा कर देते हम जिसे कारण से बड़ी परिसानि भड़ रही है संचाला गंदा होने से किस तरा की समूजय हैं हो एने समध्य है हूं कि जैसे लेडी टीचरे आ है लिटाएं अउनको चना पड़ता है हम लोग चाहते हैं कि यह साप begin माहँ अच्छा से समस्यों को समंधर कराने की लिए प्रेश किया गया कि सफाई कर्मिय्युक्त हो तो यहां पर हमें सफाई मैं चाहता हूँ इस विद्याले में नियमित संचाले की साफ सफाई हो जिससे बच्चों को दिक्कत ना हो इसके लिए कौसामभी जनपत के बीएसे के मोबाइल नंबर 94-004-63 पर कॉल कर दबाव बनाएं जिससे इनकी समस्य अहल हो सके मैं महें इसमाइलपुर कड़कावसाम कर दिक्वार्यक हाईली